हाई फ्रेंड आज मैं एक एंटिवाटिक जेल का रिव्यू करने जा रहा हूँ कील मुहसों को दूर करने के लिए इस मैडिसिन को अपलाई करने की एडवाइस के जाती है एरिटॉप जेल ब्रांड नेम से यह मार्केट में उपलब्ध होता है यूएसवी लिमिटेट के दोरह इसका प्रोडक्शन किया जाता है कीमत के अगर बात करें तो 20 ग्राम का एक जेल मार्केट में 137 रुपीज का उपलब्ध होता है अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियो के नोटिफिकेशन्स आप तक आ जाएं और आप मेरे कोई भी वीडियो को मिस्त ना करें अगर आपने इस प्रोड़क्ट को इस्तिमाल किया है तो आपके क्या-क्या एक्स्पिरियंस रहे हैं कमेंट सेक्शन पर लिख कर मुझे चरूर बताएं आए फ्रेंड्स वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहले देखते हैं इसके कमपोजीशन के बारे में तो फ्रेंड्स इस ओइंटमेंट में 1% बाइवेट क्लिंडा माइसीन उपलब्ध होता है अब देखते हैं फ्रेंड्स इसके कुछ बैकलफिक ब्रांज के बारे में तो फ्रेंड्स क्लिंजी टॉपिकल जेल जिसे सेंटियागो लाइफ साइंसे प्राइवेट लिमिटेड के दोरा बनाया जाता है क्लिंजी टॉप जेल जिसे युनिवर्सल ट्विन लैप्स के दोरा बनाया जाता है Eknosol Gel जैसे Cystopic Laboratories Private Limited के द्वार बनाय जाता है Clinja 1% Gel जैसे Bennett Mighty for Pharmaceuticals के द्वार बनाय जाता है और Clinda Mycin Phosphate Gel जैसे Nange duМacin Science Farma Limited के द्वार बनाय जाता है Friends Market में मिलने वाले सहीं COMPODYATION के साथ UPLUB यह कुछह से different brands होते हैं जो आप इस मेडिसिन के नम मिलने की सीथी पर पर्चेस कर सकते हैं और अपना काम चला सकते हैं आपको एफेक्ट सेम मिलता है क्योंकि इनके अंदर का साल्ट एकम पोजिशन सेम होता है अब देखते हैं फ्रेंड्स इसके कुछ प्रमुक इस्तिमाल के बारे में तो जैसा मैं पहले आपको बताया है कि इस मेडिसिन को इस्तमाल कील मुहासु के लिए किया जाता है यह आपके चेहरे चेस्ट में पीट पर या सरीर के किसी अन्य हिस्से पर दाग या फुनसी गरूप में दिखाई देता है यह उन इस्थानों पर बैक्टिरिया के द्वारा होने वाले घाव पर हमला करता है और उसे ठीक करता है इस मेडिसिन का इस्तमाल बाहरी अंगों के लिए किया जाता है एक्स्टरनल यूज की है मेडिसिन होती है इंटरनल इस मेडिसिन को इस्तमाल नहीं करना चाहिए आम तोर पर इस दवा की पतली परत लगाना चाहिए और लगाने क पहले उस स्थान को साप करना चाहिए इसी क्रेप पार्ट पर नहीं लगाना चाहिए जहां पर कटा फटा हो उस स्थान पर इस Medizin को इस्तिमाल नहीं करना चाहिए आख और मुझ के संपर्क में अगर है Medizin आती है तो आपको पानी से धोना चाहिए इस मेडिसिन को लगाने के दोरान कभी-कभी यह देखा जाता है कि आपको कुछ side effect होते हैं जैसे लगाने वाली जगह पर reaction का होना जलन का होना, खुजली का होना, या लालिमा का होना तचपर रैसेस होना, पेट में दर्द होना, जीमी चलाना, चक्कर आना, उल्टी होना या डारिया होना आम तोर पर यह बहुत कम होते हैं परन्तु अगर आपको अधिक हो रहे हैं तो आपको अपने डाक्टर से इस बारे में उचित परमर्स आवस्य करना चाहिए इस मेडिसिन को लेने के दोरान जनरली यह देखा गया है कि कुछ दिन के अंदर आपको बहतर महसूस होता है लेकिन डाक्टर के दोरा सजिस्ट किया गया डियूरेशन यानि जितने समय के लिए डाक्टर ने आपको बोला हो आपको इस medicine को इस्तिमाल करना चाहिए otherwise आपको infection दुबारा वापस आ सकता है और पुने इसका इलाज करना कठीन हो जाता है इस medicine को इस्तिमाल करने के लिए मैंने तरीक आपको पहले ही बताया है कि पहले इस्थान को अच्छी तरह से साफ करना चाहिए उसके पस चाहिए आपको इसे लगाना चाहिए इस medicine के बारे में कुछ specific बाते में आपसे share करता हूँ इस medicine को कील मुहासर को इलाज के लिए आपको लगाने के advice की जाती है कील मुहासर में सुधार देखने के लिए आपको इस medicine को लंबे समय तक इस्तिमाल करने की सलाह देता हूँ क्योंकि यह समय लेता है आपको धहरे रखना चाहिए और हर दिन इसको इस्तिमाल करना चाहिए जेल को इस्तिमाल करने से पहले आपको तचा को माइल्ड क्लिंजर से साफ करना चाहिए और सूखाना चाहिए आपको मुहासो स प्रहाबीत तचा को सूखा करने की पस्टाथ इस मेडिसिन को पतली परत की रूप में लगाना चाहिए मेडिसिन को लगाने को पस्टाथ आपको मामूली जलन, चुबन या खुजली का हैसास हो सकता है यह परिसानी अगर आपकी जल्दी खतम नहीं होती तो आपको अपने डाक्टर से परामर्स करना चाहिए अगर आपको लगता है कि जिस स्थान पर आप मेडिसिन का इस्तिमाल कर रहे हैं तो आपको आराम लगने की बजाय जलन और संक्रमन अधिक बढ़ रहा है तो आपको इसका इस्तिमाल बंद करना चाहिए और अपने डाक्टर से परामर्स करना चाहिए इस मेडिसिन के इस्तिमाल करने के दोरान आपको इलकोहल का सेवर नहीं करना चाहिए तो आप अपने डाक्टर से परामर्ज करना चाहिए किड्नी और लीवर रोग से जूड़ी किसी समस्यक अगर आप सामना कर रहे हैं तो आप अपने डाक्टर से परामर्ज करें क्योंकि ऐसी स्थिती में डोज एड़ेस्ट्मेंट पर पड़ सकती है तो friends यह था एक छोटा सा review medicine के उपर उम्मीद करता हूँ friends वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आता है तो please वीडियो को like करें चैनल को subscribe करें Thank you